हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं सरबजीत आज आपके साथ एक ट्रिक शेयर करने जा रही हूँ piping लगाने का। यहाँ पे ये देखिए, हमने piping लगाई है अंडरग्राउंड वाली, लेकिन इसे हमने सिर्फ एक सिलाई में लगाकर रेडी कर लिया है। नॉर्मली जब हम piping लगाते हैं 3 से 4 सिलाइयाँ हमारी लग जाती हैं, लेकिन आज हम आपको एक ट्रिक बताएंगे जिससे एक ही सिलाई में ये सारी piping लग जाएगी और आपको लगाने में भी बहुत ईजी रहेगा और झटपट से आपका ये शर्ट रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने शर्ट की cutting की हुई है और इसको साइड से हमने सिल लिया है। ये स्लिट हमने फोल्ड करना है और यहाँ पे piping भी हमने बना ली है डोरी वाली। यहाँ पे जहाँ पे आपने स्लिट को फोल्ड करना है वहाँ पे प्रेस कर लीजिए या फिर एक लाइन बना लीजिए। देखिए इसमें मैंने प्रेस कर ली है, एक लाइन बन चुकी है। तो इस लाइन के ऊपर हमने इस piping को रखना है। जो piping है वो उसका फेस अंदर की तरफ होना चाहिए। इस तरह आपने लाइन के ऊपर बिल्कुल piping को रखना है। और अब इसको लगाने का तरीका बताती हूँ। अभी हमने जो एक्स्ट्रा कपड़ा 2 इंच का छोड़ा हुआ है उसमें से आधा इंच कपड़ा पहले फोल्ड कर लेते हैं। आधा इंच कपड़ा फोल्ड करने के बाद इसे एक बार दोबारा फोल्ड करेंगे piping के बिल्कुल ऊपर। तो लीजिए ये piping हमारी इस तरह अटैच हो जाएगी। बस इसके ऊपर एक सिलाई लगानी है। दोबारा से बताती हूँ, नीचे वाले कपड़े को हमने शर्ट वाले कपड़े को पहले प्रेस कर लिया है, लाइन बना ली है और लाइन के ऊपर बिल्कुल piping को रखा है। आधा इंच कपड़ा पहले अंदर की तरफ फोल्ड करते हैं और इसी कपड़े को हम दोबारा से ऊपर की तरफ फोल्ड करेंगे तो piping के बिल्कुल साथ रख के इसको सिल देंगे। तो यहाँ पे हमने इस लाइन का ध्यान रखते हुए, जो लाइन हमने बनाई हुई है उसका ध्यान रखते हुए सिलाई इसके ऊपर लगानी है। और यहाँ पे मैं सिंगल बूट से लगा रही हूँ इसको और बहुत ही ये फिनिशिंग से लगेगी। आप देखिएगा झटपट से ये लगकर रेडी हो जाएगी। तो इस तरह मैं बिल्कुल इसके किनारे किनारे पे सिलाई लगा रही हूँ। पीछे वाला जो कपड़ा है उसको आपने एक बार सेट कर लेना है और उसके बाद सिलाई को लगाना है। देखिए ये सिलाई एक लग रही है लेकिन piping हमारी बिल्कुल परफेक्टली अटैच हो रही है। एंड तक बताऊंगी आपको कि स्लिट पे आपने कैसे सेट करना है। कई लोगों को piping स्लिट पे एंड करने का जो तरीका है वो नहीं आता है और वहाँ पे उनकी अनफिनिश हो जाती है। तो मैं आपको पूरे इसमें बताऊंगी। यहाँ पे पहले हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका एंड पॉइंट आ गया है। अब हमने क्या करना है, जो piping है इसको कट कर लेना है। 1 से 1.5 इंच ऊपर तक कट कर लीजिए। यहाँ पे piping को हम बिल्कुल इसके साथ रखेंगे और जो फोल्ड किया हुआ कपड़ा है उसको उसके ऊपर रखेंगे और लीजिए ये हमारी एक साइड की piping लग चुकी है। और इसे हम इस तरह फोल्ड कर देंगे अंदर की तरफ। फोल्ड करने के बाद प्रेस कर लीजिए और तुरपाई कर दीजिए और एक सिलाई में हमारी ये piping लगकर इस तरह रेडी हो जाती है। तो आपको मैं दूसरे स्लिट में भी लगाना बता देती हूँ, क्योंकि दूसरे स्लिट में जब हम लगाते हैं तो हमारा जो बूट है वो उल्टा हो जाता है, क्योंकि हमने एक ही साइड का लगाया हुआ है। अब piping को हम पहले इस तरह रखते हैं, उतने ही मार्जिन पे रखिएगा जितना मार्जिन आपने पहले वाली में कट किया है। 1.5 इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस piping को इसके ऊपर रखते हुए सिर्फ स्लिट तक, जहाँ पे हमारा ये एंड है वहाँ तक इसको सिल लेते हैं बस। अब सिलाई को अब यहाँ से हटा देते हैं।
इसको सिर्फ हमने एक रोकने के लिए सिलाई लगानी है। अभी आधा इंच कपड़ा वैसे ही फोल्ड करते हैं। फोल्ड करने के बाद एक बार दोबारा से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर रखते हुए सिलाई को सीधा कर लेंगे। इसको हमने सेम उसी तरीके से सिलाई लगानी है, लेकिन यहाँ पे जब हम piping लगाते हैं तो एक साइड हमारी सीधी होती है, एक साइड उल्टी होती है। तो मुझे एक दिन क्वेश्चन आया था यही वाला कि मैम जब हम सिंगल बूट लगाते हैं तो दूसरी साइड जाके वो उल्टा हो जाता है, तो आपने इस तरह इसको लगा लेना है। तो इसको हम सीधी सिलाई लगा कर रेडी कर लेते हैं और नीचे से piping को कट कर देते हैं। तो लीजिए ये piping हमारी लग कर रेडी हो गई है। मैंने इसको नीचे से घेरा भी फोल्ड कर लिया है। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्टली ये हमारी रेडी हुई है। बहुत लोग ऐसे हैं जो अभी सिलाई नया नया सीख रहे हैं तो उनको piping लगाने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और यहाँ पे कई लोगों को piping लगानी नहीं भी आती है और जिन्हें आती है तो उनके लिए भी एक स्पेशल ट्रिक है। बिल्कुल एक सिलाई में ही हम इसे लगाकर अटैच कर लेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा?